तो आज की में क्रने वाले हैं यहां पे दो डब्बे हैं एक जो नियदी घूब सबसों दालेंगे और इसने वाले में पानी में जो इक चना फूल जाता है यादि में बड़ा हो जाता है तो यह सब likewise हम आज एक्रनेंट में देखने वाले हैं तो धक्कन हम मपले को लेते हैं इसका दिख सकते हैं अब इसमें जो है कि हम पानी ढालेंगे इस वाले बॉर्तर में जो है कि हम पानी डाले तो हमें इतना पानी डाल दिया वाले डब्ब्ब में यह हम पैट्रोल डालें इसमें रखते हैं और देखते हैं कि कितना समय में फूलता है या नई फूलता है पैट्रोड पेट्रोल का जो है कि एक्सपर्मेंट हम करने मैं इस वाले चणने को जो है कि हमें डालेंगे देखिये करमें किदेखना चाहते हैं कि क्या इस चाल यह न फूलेगा प्लिए कि देखते हैं कितने गंटे बात पूलता है तो हम इसको 8 घंटे के लिए बंद करकर रख देते हैं तो इसका धकन भी मैं लगा देता हूँ 8 घंटे बाद जो है की निकालूगा इसको तो अब हमने जो है की 8 घंटे के लिए इन दोनों को रख दिया है याँ पे 8 घंटे बाद देखेंगे तो आपको मैं दिखा देता हूं 8 घंटे बाद जो है की हम आपको दिखा दे रहें देखिए ये जो ये जो पानिवाला जो है कि लेकिन यहीं पेट्रोल का जरस नहीं हुआ करता है खुल कर देता हुआ इसको देता हुआ और इसको एक्सैट कर देता हुआ है रहे हैं यहाँ पेट्रोल वाला है पानी वाला चना अब देखिए आप मिला सकते हैं देखिए यह कितना छोटा है और यह कितना बड़ा है तो आप घर पे प्रियोग कर सकते हैं पेट्रोल में कभी भी चना बड़ा नहीं हो